हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं कच्चतीवू island के बारे में। हम लोग अक्सर इसको न्यूज़ में पढ़ते हैं, देखते रहते हैं समाचार में कि कच्चतीवू island को लेकर इंडिया और श्रीलंका के बीच में हमेशा से डिस्प्यूट होते रहा है। अब इंडिया और श्रीलंका में डिस्प्यूट होने का मेन वजह इस island पे फिशिंग को लेकर होता है। चूँकि ये island निर्जन है, यहाँ पे कोई इंसान रहता नहीं है, लेकिन ये ऐसा island है कि यहाँ पर फ़िश काफ़ी ज़्यादा, फ़िश के काफ़ी ज़्यादा वेराइटीज होते हैं और काफ़ी मात्रा में फ़िश यहाँ पे ब्रीड होते हैं, जिसकी वजह से फिशिंग जोन हो जाता है। और फिशिंग जोन होने की वजह से इंडिया और श्रीलंका हमेशा फिशिंग को लेकर एक दूसरे के बाउंड्री में प्रवेश कर जाते हैं, जिसकी वजह से अक्सर डिस्प्यूट सुनने को मिलता है। अब ये न्यूज में है क्योंकि इंडिया का जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर है, उन्होंने इंडियन फिशरमैन पे क्या राइट है कच्चतीवू island को लेकर, उसके बारे में उन्होंने चर्चा किया। हम लोग समझते हैं कि कच्चतीवू island है क्या। कच्चतीवू island को सबसे पहले हम लोग लोकेशन देखें। लोकेशन आप देखेंगे तो इधर देख रहे हैं, इधर इंडिया यानी तमिलनाडु का पार्ट हो गया और इधर हमारा श्रीलंका, और श्रीलंका के जस्ट ऊपर में यहाँ पे आप देखेंगे तो श्रीलंका का ही पार्ट है, वो है जाफना, और ये हमारा कच्चतीवू island हो गया। आप इस पिक्चर में भी समझ सकते हैं, ये हमारा तमिलनाडु का एरिया हो गया और ये हमारा श्रीलंका का हो गया, और इंडिया श्रीलंका के बाउंड्री का बीच में जो है पाक स्ट्रेट हम लोग कहते हैं, पाक जलडमरू, और इसी बीच में हमारा एक ऐसा island है जो कि जिसको हम लोग कहते हैं कच्चतीवू island, और ये श्रीलंका और इंडिया के बीच में ये पड़ता है। और ये island जो है निर्जन है, यहाँ पे कुछ भी लोग नहीं रहते हैं, यहाँ पे एक फिशिंग जोन के रूप में माना जाता है। तो इसको हम लोग अगर लोकेशन की बात करें तो इसको लोकेशन है north east of Rameswaram. Rameswaram का हम लोग इसको बात करें तो नॉर्थ ईस्ट में पड़ जाता है, और south west of Jaffna, Jaffna प्रायद्वीप जो है इसका हमारा साउथ वेस्ट पड़ जाता है। तो इस तरह से ये इसका लोकेशन हो गया, आप इसको समझ सकते हैं। अब हम लोग इसको देखें कि आखिर डिस्प्यूट का क्या है। डिस्प्यूट का मेन वजह है इलीगल पोचिंग। श्रीलंका के द्वारा हमेशा इस बात को लेकर इंडिया पे आरोप लगाया गया है कि इंडियन लोग जो है वहाँ पे ऐसे जाल का इस्तेमाल करते हैं, ऐसे टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं जिससे कि वहाँ पे मछलियों को बच्चे से लेकर उसके अंडे तक को कैप्चर कर लिया जाता है, और जिसकी वजह से क्या है कि वहाँ पे ब्रीडिंग जो है मछलियों का वो बिल्कुल अफेक्टेड हो जाता है। अब ऐसा माना जाता है कुछ दिनों बाद इस सारा फिशिंग जोन जो है वो समाप्त हो जाएगा। इस वजह से डिस्प्यूट होते रहता है कि ऐसा कुछ इसके लिए कुछ रूल रेगुलेशन होना चाहिए कि किस प्रकार कितना मछली और किस एरिया से मछली को पकड़ा जाए। तो इलीगल पोचिंग को लेकर ही हमेशा इंडिया और श्रीलंका के बीच में डिस्प्यूट होते रहा है। हम लोग इसको कुछ हिस्ट्री जानते हैं तो इस कच्चतीवू island का वोल्केनिक इरप्शन से चौदहवीं शताब्दी में इसका निर्माण हुआ था। शुरुआत में इसको श्रीलंका का राजा जाफना मोनार्की है, जाफना का जो राजा है, जो यहाँ का है जाफना, जाफना का जो राजा है वो इसको रूल कर रहे थे। उसके बाद में ये पार्ट बना ब्रिटिश राज के दौरान, ये मद्रास प्रेसिडेंसी का पार्ट बन गया। ठीक है, डिस्प्यूट का शुरुआत हुआ 1921 में। 1921 में जब इंडिया और श्रीलंका उस समय ब्रिटिश कॉलोनीज थे, तो उस समय कच्चतीवू island पे दोनों अपना दावा ठोकने लगे।
और इसमें इस बात पे दोनों की बहस हुई कि इसका फिशिंग बाउंड्री को डिफाइन किया जाए, कि इसको फिशिंग बाउंड्री इंडिया का एरिया कहाँ से फिशिंग बाउंड्री कहाँ तक फ़िश पकड़ सकता है और श्रीलंका को कहाँ पकड़ सकता है। तो ये 1921 में फ़र्स्ट टाइम डिस्प्यूट देखने को मिला। अब है कि डिस्प्यूट को लेकर कई सारे एग्रीमेंट भी करने की कोशिश किए गए हैं। उन सारे एग्रीमेंट की हम लोग बात करें तो कुछ एग्रीमेंट्स हैं। तो सबसे जो बड़ा एग्रीमेंट रहा वो रहा 1974 का। और उसके पहले 1974 से पहले यानी 1921 में डिस्प्यूट शुरू हुआ और 1974 तक वो लैंड हमेशा डिस्प्यूटेड रहा। इस पर ना ही किसी के द्वारा प्रयास किया गया और बिल्कुल जैसा है वैसा विवाद विवाद के साथ अपना चलता रहा। उन्नीस सौ चौहत्तर में इनिशिएट किया गया, एक ऐसा स्टेप लिया गया जिसमें कि इंडिया और श्रीलंका दोनों साथ में आए, बैठे और बात करें कि इसका क्या सॉल्यूशन है। तो उसमें इंडिया और श्रीलंका इस बात पे सहमत हुए कि ये जो है island जो है वो श्रीलंका को सौंप दिया जाए। तो इंडो श्रीलंका मैरीटाइम एग्रीमेंट हुआ उन्नीस सौ चौहत्तर में, जिसमें कि कच्चातीवू island जो है वो श्रीलंका को सौंप देने की बात किया गया। इंदिरा गांधी गवर्नमेंट थी वहाँ पे उस समय, इंदिरा गांधी के गवर्नमेंट के समय। तो उन्नीस सौ चौहत्तर में उसके बाद में फिशिंग राइट को लेकर भी इंडियन फिशरमैन के साथ एग्रीमेंट हुआ कि इसमें श्रीलंका को सौंप दिया जाएगा, लेकिन इंडियन फिशरमैन उसको फिशिंग कर सकते हैं। इस तरह का एग्रीमेंट हुआ। तो इंडिया श्रीलंका एग्रीमेंट जो है वो इंडियन फिशरमैन को फ़िश करने के लिए, फिशिंग करने के लिए kachteevu island के आसपास में एरिया में दे दिया गया परमिशन। उसके साथ साथ उन लोग को ये भी परमिशन दिया गया कि वहाँ पर अपने नेट को सुखा भी सकते हैं उस island पे, जो श्रीलंका का पार्ट है, तो श्रीलंका के island पे भी सुखा सकते हैं। इस तरह का ये एग्रीमेंट इंडिया और श्रीलंका के बीच में हुआ। उन्नीस सौ छिहत्तर में फिर एग्रीमेंट हुआ जिसमें कि रिस्ट्रिक्शन इम्पोज किया गया। उसमें बताया गया कि इमरजेंसी उसमें था उन्नीस सौ छिहत्तर के समय में, उसमें बताया गया कि जो फिशिंग के लिए एक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन बनाया गया, ईईजेड, जो इंटरनेशनल जो मैरीटाइम जो बाउंड्रीज होते हैं वो हमारा एक होता है ईईजेड, जिसको कहते हैं एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। इसके बारे में हम लोग ईईजेड, एसीजेड, इसके बारे में हम लोग अलग से बात करेंगे। तो इसको आप समझ लीजिए कि एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो है वो अपने अंदर ही इसी जो भी देश का जो बाउंड्री है वो अपने एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के अंदर ही फिशिंग करेंगे, वो दूसरे बाउंड्री में प्रवेश नहीं करेंगे। तो इस तरह से कह सकते हैं kachteevu island को लेकर उन्नीस सौ चौहत्तर और छिहत्तर में एग्रीमेंट हुआ। अब है कि इसको लेकर चर्चा में रहा है क्योंकि तमिलनाडु हमेशा इसको विरोध करते रहा है कि तमिलनाडु का कहना है कि kachteevu island श्रीलंका को क्यों दिया गया। तो तमिलनाडु का अपना जो फैक्ट है वो कहना है कि बिना किसी कंसल्टेशन के kachteevu island जो है वो श्रीलंका को दिया गया। इस kachteevu island को सौंपने के पहले पार्लियामेंट में और जो तमिलनाडु का जो विधानसभा है, तमिलनाडु का जो असेंबली है, वहाँ पे डिस्कस होना चाहिए। विदाउट एनी कंसल्टेशन आप kachteevu island को कैसे सौंप दिए? तो इस बात को लेकर इशू उठा था। अब बात करते हैं फिशिंग राइट को लेकर, तो फिशिंग राइट जो है उन्नीस सौ इक्यानवे में एक डिजास्टरस इंटरवेंशन हुआ था, जब इंडिया और श्रीलंका दोनों मिलकर जो एलटीटी है, एलटीटी जो वहाँ का एक तमिल ईलम एक ग्रुप था, एक टेररिस्ट ग्रुप था, वो जाफना पे पूरा कब्जा किए हुए था। उस समय इंडिया के द्वारा एक सपोर्ट किया गया था इंडियन पीस कीपिंग फोर्स, वहाँ पे अलाउ किया गया मिलिटेंट, और इस एलटीटी से जो जाफना प्रायद्वीप है उसको कब्जा को छीनने के लिए पूरा एक्टिवली भाग लिया था और उसका ऑपरेशन का नाम रखा गया तो ऑपरेशन पवन। ये सब आपका प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहता है। और इसी का एक ऐसा डिजास्टर्स हमको इफेक्ट देखने को मिला कि इसी जब इंडिया के द्वारा एक्शन लिया गया कि एलटीटी पे हमला किया जाए जाफना प्रायद्वीप को छीनने के लिए इंडियन पीस कीपिंग फोर्स का, इसी का खामियाजा भुगतना पड़ा कि हम लोग कुछ समय का जो प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी, उनका हत्या का कारण बन गया, क्योंकि इसी एलटीटी आतंकवादी के किसी गिरोह के द्वारा राजीव गांधी को हत्या किया गया था। अब एक तमिलनाडु असेंबली अगेन इस बात को उठाया कि kachteevu को फिर से, kachteevu को और फिशिंग राइट जो है तमिलनाडु का तमिल फिशरमैन को, उन लोग को फिर से बहाल किया जाए। इसको भी मुद्दा तमिलनाडु असेंबली में उठाया गया था। 2008 में अगर हम लोग बात करें तो एक पिटीशन डाला गया था ए I D M के सुप्रीमो जयललिता जो थे, लेट जयललिता, उनके द्वारा एक फाइल किया गया था कोर्ट में केस। उनमें उन्होंने कहा था कि kachteevu को जो है वो किसी अदर कंट्री को नहीं सौंपा जा सकता विदाउट एनी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में ऑलरेडी लिखा हुआ है कि इस देश को ना तो किसी को दिया जा सकता है और ना ही किसी दूसरे देश को हम लोग इसमें मिला सकते हैं। उसके लिए पार्लियामेंट में पास होना जरूरी होता है। हम अपने कम से कम अपने हिस्से को दूसरे देश को नहीं दे सकते। तो इसको लेकर पार्लियामेंट में अग्रीमेंट होना चाहिए, मतलब डिस्कशन होना चाहिए था, ये नहीं हुआ। इसके बारे में एक पिटीशन डाले थे एआईडीएम के सुप्रीमो लेट जयललिता के द्वारा। अब है कि इसको ट्रांसफर ऑफ island का इम्पैक्ट क्या हो गया कि श्रीलंका जो है ट्रांसफर जैसे ही हुआ श्रीलंका को तो यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा, तो उसमें किसी भी प्रकार का ना तो तमिलनाडु फिशरमैन के राइट को देखा गया और ना ही वहाँ उन लोगों के लाइवलीहुड के बारे में बात किया गया, बस ये ट्रांसफर कर दिया गया। तो इसको तमिलनाडु के द्वारा हमेशा इस चीज़ को लेकर इशू उठाते रहा है कि आखिरकार इस तरह से क्यों सौंप दिया गया इंडिया का जो कब्जे में था वो island. और वहाँ पर उस island पे हमेशा जो है, अब चूंकि मेन होता है जो इलीगल पोचिंग होता है उसको लेकर, अब उसको लेकर स्वाभाविक हो चुका उसका है चूंकि मैरीटाइम बाउंड्री है तो एग्जैक्ट बाउंड्री फिक्स नहीं होने की वजह से लोग इधर से उधर माइग्रेट कर जाते हैं और माइग्रेट करने की वजह से एक दूसरे के इकोनॉमिक जोन में घुस जाते हैं, जिसकी वजह पर उन पर आरोप लगाया जाता है कि आप मेरे इकोनॉमिक जोन में आके फिशिंग कर रहे हैं। इस आधार पर एक दूसरे को गिरफ्तारी भी होता है और उस पर प्रोसीडिंग वगैरह भी चलता है। तो ये डिस्प्यूट हमेशा बना रहा। तो इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग डिस्कस किए। तो thank you, thanks for watching.